नमस्कार दोस्तों, wealth sky के एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और बात करेंगे इस वीडियो में हम निफ्टी एंड बैंक निफ्टी के बारे में, दोनों के चार्ट को अंडरस्टैंड करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे कल की एक्सपायरी किस लेवल पे हो सकती है और आज गैप डाउन खुलने के बाद जो रिकवरी आई है और रिकवरी एक्सटेंड भी हुई है, तो क्या यहाँ से निफ्टी 17,800 को क्रॉस करेगा या फिर 17,800 पे रेजिस्टेंस फेस करेगा, इस चीज़ को हम समझने की कोशिश करेंगे। तो जल्दी से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले बात कर लेते हैं मार्केट एट 11 की वीडियो की। मार्केट एट 11 की वीडियो में मैंने आपको बताया था ये रिकवरी आई, मतलब ये फॉल आया, उसके बाद ये रिकवरी आई। यहाँ पे ये साइडवेज जाने लगा था क्योंकि ये गैप था इसका, इसने गैप को फिल कर दिया था। साइडवेज के बाद ये नीचे आ रहा था, तो यहाँ कहीं मैंने एक सत्रह छः सौ की पुट रिकमेंड तो करी थी, बट यहाँ पे वो पुट मतलब ज़्यादा अच्छा परफॉर्म नहीं कर रही थी। वो पच्चीस छब्बीस पे रिकमेंड करी थी, यहाँ तक वो पैंतीस रुपये चली गई थी, बट कोई ज़्यादा मतलब उसमें मोमेंटम नहीं बन पा रहा था। क्यों नहीं बन पा रहा था उसके पीछे का रीज़न था, मैं बताता हूँ यहाँ पे कि जब अगर आप यहाँ पे देखोगे, जब ये निफ्टी यहाँ पे नीचे आ रहा था, आप देख रहे हो यहाँ पे जब ये निफ्टी नीचे आ रहा था तो इस टाइम पे बैंक निफ्टी क्या कर रहा था, बैंक निफ्टी आपका सपोर्ट ले रहा था। यहाँ पे देख रहे हो बैंक निफ्टी यहाँ पे प्योरली साइडवेज चला गया था। ये फॉर ये यहाँ पे रिकवरी आई, फिर ये गया, फिर ये यहाँ पे साइडवेज चला गया था। इसीलिए यहाँ पे मैंने फिर उसको बोला कि भैया काट लो क्योंकि साइडवेज मार्केट है, या फिर स्टॉप लॉस लगा लो। स्टॉप लॉस मैंने अराउंड 17,725 के, मतलब ये इसके ये हाई के आसपास का मैंने स्टॉप लॉस दिया था कि या तो स्टॉप लॉस करो या फिर साइडवेज मार्केट है, आप अपनी पोजीशन काट सकते हो। तो यहाँ पे काट के मैंने अपना होली मस्त खेली। उसके बाद ये एंड ऑफ द डे जैसे जैसे ग्लोबल मार्केट रिकवर हुए, फिर ये रिकवरी यहाँ पे आती हुई दिखाई दी, क्योंकि जाहिर सी बात है मार्केट कभी भी इस तरीके से तो नहीं गिर सकता, यहाँ से यूँ गया और यूँ यहाँ से यूँ गिर जाए, ये इस तरीके से गिरता है, यहाँ से यूँ गया, फिर ये फॉल आया, फिर ये ऊपर गया, और अब जब ये रेजिस्टेंस फेस करके नीचे आएगा तो चांसेस बनेंगे इसके गिरने के। अब ये रेजिस्टेंस सत्रह आठ सौ पे फॉल बनेगा या फिर 17,750 पे बनेगा, तो वो चीज़ है। तो इस बार अगर ये नीचे की तरफ आता है तो हो सकता है आपको गिर जाए, नहीं तो अगर सत्रह आठ सौ क्रॉस करता है तो फिर अच्छी बात है हमारे मार्केट के लिए। इतना आप क्लियरली समझ लीजिए। अब बात कर लेते हैं कल क्या हो सकता है, उसको अंडरस्टैंड करते हैं। तो सबसे पहली चीज़ आती है यहाँ पे, अगर हम यहाँ पे देखें सबसे पहले ऑप्शन चेन डाटा में देखते हैं, क्योंकि ऑप्शन चेन डाटा में ग्लोबल मार्केट के नेगेटिव होने के बाद भी जो पुट राइटिंग थी काफ़ी अच्छी हो रही थी। सत्रह सात सौ के पुट पे एक करोड़ तीन लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है। कॉल पे देख रहे हो आप काफ़ी ज़बरदस्त शॉर्ट कवरिंग यहाँ पे देखने को मिली है, क्योंकि यहाँ पे ऑलमोस्ट एक करोड़ बीस लाख का ओपन इंटरेस्ट था और जाते जाते सिर्फ फिफ्टी नाइन लाख का रह गया है। सत्रह आठ सौ की कॉल पे एक करोड़ बीस लाख का ओपन इंटरेस्ट है और पुट पे कितना है, बत्तीस लाख का ओपन इंटरेस्ट। इसका मतलब क्या है, पुट राइटर कुछ ना कुछ मार्केट में देख रहे हैं जिसकी वजह से ये मार्केट ऊपर की तरफ सस्टेन करने की कोशिश कर रहा है।
बट कल एक्सपायरी कहाँ होगी इस चीज़ को हम समझते हैं। तो सबसे पहले हम चलते हैं चार्ट पे। अब देखो यहाँ पे क्या है, सिंपल सी चीज़ है, अगर 15 मिनट का टाइम फ्रेम के हिसाब से मैं चार्ट लगाऊँ तो यहाँ पे आप देखोगे तो हमारे पास ये सबसे इंपॉर्टेंट लेवल है सत्रह आठ सौ, सत्रह आठ सौ क्रॉस करता है तो हम फिर ये अराउंड इस टारगेट तक जा सकते हैं जो कि है सत्रह हज़ार आठ सौ अस्सी से लेके सत्रह हज़ार नौ सौ बाईस तक के, ठीक है। इतना आपको क्लियरली समझ में आ गया। नीचे की साइड पे जाहिर सी बात है, नीचे की साइड पे ये सत्रह हज़ार के ऊपर दो दिन कंटिन्यूसली क्लोज दिया है, तो जब तक ये स्विंग नहीं टूटता सत्रह हज़ार छः सौ पचास का, या फिर आप ये मार्क कर लो, ये कल जो आपका दो दिन पहले का हाई था, जब तक ये नहीं टूटता तब तक यहाँ पे ये मोमेंटम थोड़ा सा पॉजिटिव साइड पर रहेगा। एक बार ये टूट गया, इसके नीचे ट्रेड करना स्टार्ट कर गया, तो फिर आपको यहाँ तक की गिरावट देखने को मिलेगी जो कि है सत्रह हज़ार पाँच सौ चालीस की। इतना आप क्लियरली यहाँ पे ध्यान रखिएगा, ठीक है। दूसरी चीज़ है, अगर डे चार्ट पे देखोगे तो डे चार्ट पे आपको यहाँ पे कंटिन्यूसली तीन दिन मार्केट हरे निशान में बंद हुआ है। आज की भी अगर हम क्लोजिंग देखें तो अच्छी बात है। कल अगर मार्केट फ्लैट खुलता है, यहाँ पे मान लो फ्लैट खुलता है, तो एक बार ये सत्रह हज़ार आठ सौ तक जाने की कोशिश कर सकता है। अगर गैप अप खुलेगा, मान लो सत्रह हज़ार आठ सौ बीस, आठ सौ तीस के जोन में गैप अप खुलता है, तो फिर मैं यहाँ पे शायद बाइंग के लिए इंटरेस्टेड नहीं होऊंगा, क्योंकि ये रेजिस्टेंस है और रेजिस्टेंस पे क्या है, एक्सपायरी वाले दिन क्या होता है, नॉर्मली मार्केट ऊपर से नीचे आ जाता है, ठीक है ना। तो सत्रह आठ सौ पे मैं सत्रह आठ सौ के ऊपर मैं बाइंग में इंटरेस्टेड नहीं हूँ जब तक प्राइस एक्शन नहीं पॉजिटिव बनता तब तक, ठीक है। इतना आप क्लियरली समझ लीजिए। और सत्रह हज़ार सात सौ के नीचे ये ट्रेड करना स्टार्ट करता है तो ये फिर दोबारा से अराउंड सत्रह हज़ार छः सौ पचास और सत्रह हज़ार छः सौ तक भी आ सकता है। इतना आप क्लियरली ध्यान में रखिएगा, ठीक है। बैंक निफ्टी की बात कर लेते हैं तो देखो आज के ट्रेडिंग सेशन में अगर देखा जाए तो बैंक ने काफ़ी अच्छा सपोर्ट किया है। बैंक निफ्टी में नॉर्मली मेरे को एक्सपेक्टेशंस नहीं था, बट जब ये यहाँ पे इकतालीस हज़ार दो सौ पचास की यहाँ पे नीचे गया था तब मेरे को थोड़ा सा लग रहा था कि ये सेलिंग प्रेशर में आ सकता है, बट यहाँ पे जाके इसने होल्ड किया कंटिन्यूसली इकतालीस हज़ार दो सौ को, तो फिर उसके बाद मैंने इसको बंद कर दिया था। मैंने कहा फ़ायदा नहीं है, क्योंकि यहाँ पे आपको क्लियरली दिख रहा है यहाँ पे कोई मोमेंटम नहीं है, आपको दिख रहा है यहाँ पे कोई मोमेंटम नहीं है, तो ऐसे मार्केट में आप क्या ट्रेड करोगे। यहाँ पे तो सिर्फ वो ज़बरदस्ती वाली कोई पोजीशन बना के होल्ड रखो या फिर call put call put call put buy करते रहो, उसका कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि ऐसे मार्केट में क्या है, ये ऊपर जाएगा फिर नीचे आ जाएगा, फिर ऊपर जाएगा फिर नीचे आ जाएगा, तो ऐसे में कोई फ़ायदा प्रॉफिट मिलता नहीं है, ठीक है ना। तो यहाँ पे ये चीज़ है। दूसरी चीज़ है, जब इसने हाई को यहाँ पे निकाला तो एक यहाँ पे एक ये मूवमेंट इसने दिखाया जो कि चार सौ से करीब करीब छः सौ का हाई बनाया था और दो सौ पॉइंट का यहाँ पे मोमेंटम रहा। और सेम चीज़ यहाँ पे निफ्टी ने भी करीब करीब पचास पॉइंट का मोमेंटम यहाँ पे किया, बट ये एंड ऑफ द डे आया है तो एंड ऑफ द डे तक बैठना बड़ा मुश्किल होता है, क्योंकि ऑलमोस्ट तीन बजे का मोमेंटम है और तीन बजे का momentum without any trending market में पकड़ना थोड़ा सा मुश्किल होता है, ठीक है। बट हमें ये चीज़ समझनी है कि जैसा कि मैंने आपको कंटिन्यूसली बता रहा हूँ कि इकतालीस हज़ार दो सौ के नीचे या दो सौ पचास के नीचे अगर ये ट्रेड करना स्टार्ट करता है तो ये वीकनेस दिखा सकता है। इवन आप ये समझ लीजिए कि आज के लो के नीचे ये जाता है तो फिर आपको थोड़ा सा एग्रेसिवली शॉर्ट प्लान करना चाहिए। आज के लो के नीचे जाता है तब, ऐसा नहीं है कि मैंने बोल दिया शॉर्ट है तो आप टॉप से ही शॉर्ट कर ले रहे हो। आज का लो हो गया या फिर इकतालीस हज़ार एक सौ पचास हो गया, इसके नीचे जाए तब आप शॉर्ट कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि आप यहीं से शॉर्ट कर लो। ये अगर टॉप पे शॉर्ट करना है तो आपको प्राइस एक्शन बनने का वेट करो या फिर गैप अप खुलने का मार्केट का वेट करो, क्योंकि गैप डाउन में रिकवरी आती है, गैप अप में सेलिंग आती है, यानी प्रॉफिट बुकिंग आती है। इतना आप क्लियरली समझ लीजिए। ऊपर के अगर ये इस हाई के ऊपर सस्टेन करता है, ठीक है, अगर सस्टेन करने लगता है इकतालीस हज़ार छः सौ अस्सी के या इकतालीस हज़ार सात सौ पचास के ऊपर, तो फिर हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ये बयालीस हज़ार तक जा सकता है, ठीक है। बयालीस हज़ार क्रॉस करेगा फ़िलहाल ऐसी मेरे को उम्मीद थोड़ी सी कम दिख रही है, बट अगर क्रॉस कर जाता है तो बहुत ही अच्छी बात होगी। अगर हम ये समझ लेते हैं कि बैंक निफ्टी अगर बयालीस हज़ार को क्रॉस कर जाता है तो प्राइस एक्शन थोड़ा सा ना कह सकते हैं ये पॉजिटिव बनता हुआ दिखाई देगा। और अगर आप थोड़ा सा गौर कर रहे होगे यहाँ पे तो ये फॉल आया, ठीक है, ये ऊपर पुल बैक, फिर ये फॉल और फिर ये पुल बैक। तो अगर ये बयालीस हज़ार के ऊपर निकलता है तो आपको ये दिख रहा है डब्ल्यू पैटर्न का ब्रेकआउट हो सकता है। और अगर ये करेक्शन सिर्फ इतना सा ही था तो डब्ल्यू पैटर्न का अगर ब्रेकआउट होता है तो फिर हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं ये फोर्टी थ्री थाउजेंड तक और या फिर फोर्टी थ्री फाइव हंड्रेड तक भी जा सकता है। बट अगर ये करेक्शन और डीप जाना है, मतलब और इसको गिरना है, तो ये फिर फोर्टी टू थाउजेंड को क्लोजिंग बेसिस पे ब्रेक नहीं करेगा। इतना आप क्लियरली समझ लीजिए। यानी फोर्टी टू थाउजेंड के नीचे आप ट्रेड कर रहे हो तो प्राइस एक्शन आपका नेगेटिव ही है डे चार्ट पे, बट आपको करेक्शन वाला दिन मिलना चाहिए और वो आपके पकड़ में आना चाहिए। इतना आप क्लियरली समझ लीजिए, ठीक है। तो कल के लिए क्या है कि अगर यहाँ पे मान लो गैप अप खुल जाता है, मान लो गैप अप खुल जाता है किसी भी रीज़न से फोर्टी टू थाउजेंड के आसपास गैप अप खुल जाता है, इतना बड़ा तो गैप अप होगा नहीं, बट फोर्टी वन नाइन हंड्रेड के आसपास ये पहुँचता है, तो वहाँ पे हम एक बार सेल करना ही पसंद करूँगा मैं, क्योंकि ये एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। अगर निकलता है स्टॉप लॉस लगा के सेल करना ही पसंद करूँगा, इतना आप क्लियरली समझ लीजिए। और स्टॉप लॉस मेरा स्ट्रिक्ट होगा यहाँ पे, क्योंकि एक्सपायरी है तो एक्सपायरी पे नॉर्मली क्या होता है, मार्केट ट्रेंडिंग भी हो जाता है, ठीक है। इतना समझ में आ गया। ग्लोबल मार्केट की सिचुएशन देख लेते हैं, क्योंकि ये जो हमारे मार्केट में recovery I end of the day, वो बिकॉज ऑफ यूरोपियन मार्केट जब खुले ये पॉजिटिव कामकाज करना स्टार्ट कर गए और जो डाउ फ्यूचर फ्लैट था वो चालीस पॉइंट ऊपर हो गया, नैस्डैक फ्यूचर भी करीब थर्टी पॉइंट ऊपर हो गया। उसके बाद ही ये हमारी रिकवरी एक्सटेंड होती हुई दिखाई दी। अदरवाइज हम एक साइडवेज मार्केट में ट्रेड कर रहे थे और साइडवेज के बाद एंड ऑफ द डे जाके हम सत्रह हज़ार सात सौ पचास के ऊपर क्लोज हुए हैं और सत्रह हज़ार सात सौ पचास के ऊपर क्लोज हुए हैं तो ये अच्छी बात है। बट प्रॉब्लम वाली बात क्या है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। देखो ये डे चार्ट है। यहाँ पे अगर हम यहाँ पे मूविंग एवरेज ढूंढें, सॉरी, ठीक है, ये दिख रहा है, ये 50 डे मूविंग एवरेज अराउंड 17,850 पे है और अभी तक ये जब से इसने इसको ब्रेक किया है ना तो इसी लेवल पे रेजिस्टेंस फेस कर रहा है ये। तो यहाँ पे आपको 17,800 850 पे थोड़ा सा अलर्ट रहना है, क्योंकि अगर यहाँ से दोबारा गिरना स्टार्ट किया तो फिर 17,250 तक ये दोबारा से फॉल दिखा सकता है। अभी ये इसके आसपास कामकाज कर रहा है। और बैंक निफ्टी की अगर मैं बात करूँ यहाँ पे, तो बैंक निफ्टी को भी देख लेते हैं। देखो डे चार्ट पे जाता हूँ, यहाँ पे मूविंग एवरेज लगाते हैं, देखो दिख रहा है बैंक निफ्टी भी इसी लेवल के आसपास ये कंटिन्यूसली मतलब होल्ड करने की कोशिश कर रहा है। जैसे इसने ब्रेक किया था तो यहाँ पे इसने रेजिस्टेंस फेस किया था, आप देख रहे हो यहाँ पे इसने रेजिस्टेंस फेस किया था और वहीं से एक शार्प गिरावट हमें देखने को मिली थी। उसके बाद ये पुल बैक आया, पुल बैक के बाद ऑलमोस्ट इसी लेवल के आसपास से हम दोबारा से गिरे, फिर नीचे आए। तो हो सकता है इस बार भी हम इसी लेवल से दोबारा से गिर के एक बार और नीचे आ सकते हैं। अब ये कब आएंगे ये फ़िलहाल मुझे नहीं पता, बट कहीं ना कहीं ये लेवल इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने आपको यहाँ पे बता दिए हैं। ठीक है, तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।